साथियों, बात करते हैं भारत में बजट की स्थिति और वर्तमान के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं, किस तरह से कौन-कौन से बदलाव कर दिए गए हैं। तो आपका पहले तो हम बात करते हैं सतासीवां जो बजट था, यानी कि 87वां जो बजट था, जो कि 2017-18 में पेश किया गया था, तो उस समय काल के साथ यानी कि सत्तासीवें बजट के साथ ही जो रेल बजट था, रेल बजट था उसको क्या कर लिया गया, आम बजट में मिला लिया जाता है। यानी कि पहले क्या था, 2017-18 से पहले क्या था कि रेल बजट अलग पेश किया जाता था और आम बजट जो था उसको अलग पेश किया जाता था। तो अब क्या था, ये वाला जो तरीका था उसको समाप्त कर दिया जाता है और रेल बजट और आम बजट को क्या कर लिया जाता है, उन दोनों का मिलन करा लिया जाता है और अब एक ही बजट पेश किया जाने लगा। सतासीवें बजट को सतासीवें बजट को क्या किया गया, समय से एक महीने पहले यानी 1 फरवरी को पेश किया गया था। 2018 और 19 का बजट भी 1 फरवरी को पेश किया गया। 2019 का बजट भी यानी कि दो जो 2019 यानी कि 2020 चल रही है, तो 2019 का जो बजट था उसको भी 2 फरवरी को पेश किया था। क्यों? क्योंकि 1 फरवरी को छुट्टी थी। समझ रहे हैं ना बात को। चलिए बजट के सिद्धांत देखते हैं कि कौन-कौन से सिद्धांत होते हैं जो कि बजट के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले कुछ सिद्धांत देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहला जो सिद्धांत है, जो एक बजट होता है, एक संतुलित बजट होता है, एक बैलेंस्ड बजट जो होता है, उसके लिए कुछ प्रमुख तत्व तत्व जो हैं वो होना उसके लिए बहुत ही आवश्यक है। यानी कि एक बजट है उसमें कौन-कौन से ऐसे तत्व होते हैं। मान लीजिए बजट है तो इसमें कुछ ऐसे तत्व होने चाहिए जो कि क्या करता है, उसको संतुलित बनाता है। तो भैया क्या क्या होना चाहिए, सबसे पहले तो वो एक पारदर्शिता उसके अंदर होनी चाहिए। पारदर्शिता का मतलब ये कि किसी भी विभाग का कितना पैसा आना है और कितना उसको खर्च करना है, तो उसकी पारदर्शिता होनी चाहिए। यानी कि सबको पता होनी चाहिए कि ये नहीं कि भाई साहब कि आपका 5000 करोड़ का आपने आवंटन किया और आप, आपकी उसकी पारदर्शिता नहीं हो पा रही कि भाई साहब हमें दिख ही नहीं रहा कि 5000 करोड़ कौन से विभाग में जरूरत है और कहाँ कहाँ लगेंगे। भाई साहब कहते हैं अरे भाई साहब दो, दो हज़ार करोड़ या पाँच हज़ार करोड़ चाहिए, लेकिन हमने बोल दिया हमसे सवाल जवाब नहीं करना, हम लपड़ मार के अभी भगा देंगे तुमको, हमसे सवाल जवाब नहीं करोगे। तो ये नहीं, आपको क्या होना चाहिए, यानी कि पारदर्शिता होनी चाहिए। हमें सबको देखना चाहिए कि जो आपने रुपया मांगा है वो कहाँ पर लगाया जाएगा। पता चले पप्पू की पढ़ाई के लिए वहाँ पे 2000 करोड़ खर्च कर दिया जाए, या फिर मान लीजिए मनमोहन की सरकार है वो क्या कर दे, अरबों खरबों का घोटाला करवा दे और देश को बिल्कुल बेकारी देशों की, देशों की गिनती में शामिल कर दे। इस तरह से नहीं, जो करना है सबके सामने होना चाहिए, पता चले कि भाई साहब आपने कितना रुपया लिया है वो कहां पर खर्च किया जाएगा। दूसरा देखते हैं, नियतकालिक होना चाहिए। नियतकालिक का मतलब एक नियत समय में, यानी कि एक साल का समय दिया है तो आपको जो नीतियां वगैरह बनानी है वो एक साल के लिए बनाएं और वहां पर क्या है उसका भी कुछ क्या दें, उसका भी कुछ रिजल्ट दें। मान लीजिए हमारी जो परीक्षा होती है उसमें हमें एक साल का समय दिया जाता है कि हमारा जो लौंडा है, हमारी जो बिटिया है, हमारा जो लल्ला है वो क्या करेगा, एक साल पढ़ेगा। और वह एक साल क्या मतलब मान लीजिए साल भर में मतलब सात आठ महीने पढ़ेगा, उसके बाद सात आठ महीने बाद या आठ नौ महीने बाद उसके इतने इतने समय में क्या होंगे, एग्जाम होगा। एग्जाम में वो उसको क्या करना है, एग्जाम को पास करना है। तो वहां पर क्या है कि एक नियतकालिक है, एक समय दिया गया, नियत समय दिया गया है कि भाई साहब आपको इतने समय में इतना काम करना है और इतने समय के बाद आपका जो रिजल्ट आएगा उससे आपकी जो आपका पता चल जाएगा भाई साहब आपने क्या किया। तो नियतकालिक होना चाहिए, ये नहीं कि भाई साहब बजट बनाया पचास साल के लिए बना दो, क्या अरे भाई साहब कांग्रेस की सरकार हमेशा चलती रहेगी, सत्तर सालों में छोटे से काम नहीं कर पा रही है तो काहे की, समझ रहा ना। तो मुगलों से तो हमें आज़ादी मिल जाती है, लेकिन 2014 में हमें पूर्ण रूप से मुगलों से आज़ादी मिल पाई थी भारत देश को। तो क्या था, वो नियतकालिक नहीं थी, वो सत्तर सालों से घोटाला, सत्तर सालों से लूट खसोट और सत्तर सालों से ये करते आए। तो वहां पर क्या करना है, एक नियतकालिक होना चाहिए। हमें साल भर का अगर बजट बनाया गया है तो वहां पर नीतियों को क्या है, एक इस तरह से बनाया जाए कि साल भर में वहां पर रिजल्ट जो है दिखना चाहिए कि लौंडे को हम पढ़ा तो रहे हैं भाई साहब, अरे एक साल का समय दिया है और हमारा लड़का पास ही नहीं हो पा रहा है, पप्पू पास ही नहीं हो रहा है, समझ रहे बात को कि पप्पू को प्रधानमंत्री बनाना है तो एक साल का समय के अंदर प्रधानमंत्री बनाया जाना चाहिए। इसी तरह से नियतकालिक यानी कि एक समय निश्चित दिया गया है, नियत समय दिया गया, उसमें कुछ कार्य जो दिए हैं उनको पूर्ण करना ही होगा। दूसरा है सरल भाषा होनी चाहिए, मतलब ऐसी भाषा होनी चाहिए जो कि कोई भी भारतीय है उसको समझ सके। ये नहीं कि इंग्लिश में होनी चाहिए, अंग्रेजों की जो झूठन थी वो जो इंग्लिश अंग्रेजी भाषा जो हमें दे गए थे वो झूठन हमें होनी चाहिए, नहीं। अगर कोई हिंदी भाषी है तो हिंदी भाषी में भी उसका कन्वर्ट करवाना चाहिए। आपका तमिल का कोई जानने वाला है तो तमिल में भी उसका अनुवाद करवाया जाना चाहिए। तो ऐसी भाषा हो जो सबके लिए क्या हो, समझने योग्य हो, समझ रहे हैं ना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, अनुमानित आय कम तथा अनुमानित व्यय जो है वो ज़्यादा हो तो इसे घाटे का बजट कहते हैं। मैं फिर से बोल दूं, अनुमानित आय जो है यानी कि हमारा जो पैसा है वो उसका अनुमान जो हम लगा रहे हैं वो क्या है, कम लगा पा रहे हैं, और जो व्यय हो रहा है वो क्या हो रहा है, व्यय जो है वह बहुत अधिक हो रहा है। तो इसको हम क्या कहेंगे, घाटे का बजट कहेंगे। क्यों? क्योंकि भाई साहब हमारा जो लौंडा है या हमारी जो बिटिया है वो क्या कर रही है, पैसे जो है कम कमा रही है लेकिन खर्चा उसका क्या हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है। इसका मतलब वो घाटे का बजट का इस्तेमाल कर रहा है। अगर अनुमानित आय ज़्यादा और अनुमानित व्यय जो है वह कम है तो इसको हम संतुलित बजट कहते हैं। यानी कि हमारा लड़का जो है पैसे ज़्यादा कमाता है और खर्च क्या है उसका, खर्च जो है उसका कम है। यानी कि यहाँ पर अनुमान लगाया जा रहा है। अनुमान का मतलब है कि पैसे का अनुमान लगाया कि दो हज़ार रुपये उधर से आएंगे, दो हज़ार रुपये उधर से आएंगे, पाँच हज़ार इधर से, दो सौ रुपये उधर से, तीन सौ रुपये उधर से, तो ऐसे क्या किया है, सबका अनुमान लगाया, दो पाँच ऐसे करके सबका जोड़ जाड़ लिया और देखा कि यार पंद्रह बीस हज़ार रुपये आ रहे हैं, पंद्रह यानी कि अनुमान लगा लिया पंद्रह बीस आ रहे हैं, हाँ जी भाई साहब पंद्रह बीस आ रहे हैं, तो अपना पंद्रह बीस का हिसाब किताब लगा लिया। हमारा खर्चा कितना हो रहा है भाई साहब, हमारा खर्चा जो हो रहा है भाई साहब लगभग लगभग वही अठारह उन्नीस बैठेगा, अठारह उन्नीस। तो अब अनुमानित किया ना हमने तो पंद्रह बीस हमारा आ रहा था और हमारा जो खर्चा कितना हो रहा है, अठारह उन्नीस आ रहा है। चलिए कोई बात नहीं, जब आया पैसा तो देखा यार पैसा जो आया वो सिर्फ पंद्रह हज़ार ही हमारे पास पहुंचा, लेकिन हमारा व्यय कितना हो गया, हमारा खर्च कितना हो गया, अठारह हज़ार हो गया, यानी पंद्रह मिला और खर्च कितना हो गया अठारह। तो इसको क्या कहा, घाटे का बजट कहा। अब वहीं आते हैं, हमने उधर से दो हज़ार लिए, दो हज़ार हमने उधर से, पाँच हज़ार इधर से, ऐसे करके हमने अनुमान लगाया कि हमारा जो रुपया आने वाला है वो पंद्रह बीस हज़ार रुपया आने वाला है। ठीक है, पंद्रह बीस हज़ार रुपया आने वाला है, ठीक है, हमने हिसाब किताब लगाया, लेकिन आते आते देखा यार रुपया जो था पंद्रह बीस जो लगाया और सेम उतना ही आ गया, यानी कि पंद्रह बीस का लगाया था तो पन, वो उन्नीस हज़ार आ गया। लेकिन अनुमान हमने लगाया था व्यय का भी, तो व्यय का भी जब हमने अनुमान लगाया कि दो हज़ार रुपये उधर खर्च होंगे, दो इधर, तो खर्च कितना हुआ, सिर्फ दस हज़ार। इसको हमने कहा संतुलित बजट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए साथियों बात करते हैं बजट की भूमिका। तो ये जो बजट की भूमिका होती है ये क्या होती है किसी शहर के लिए, किसी गांव के लिए, किसी परिवार के लिए, किसी एक छोटे से परिवार के लिए, किसी एक छोटे से शहर के लिए, किसी एक छोटे से राज्य के लिए और किसी एक देश की राज अर्थव्यवस्था के लिए ये बजट की भूमिका क्या होती है, समझते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सरकार के बारे में, यानी कि भारत सरकार के बारे में, भारत देश के बारे में। तो यहाँ पर जो बजट होता है वह विधायिका के प्रति कार्यपालिका की वित्तीय एवं न्यायिक जवाबदेही को क्या करता है, सुनिश्चित करता है। यानी कि जो विधायिका होती है वह किसके प्रति जवाबदेही को सुनिश्चित करता है, कार्यपालिका के प्रति सुरक्षित करता है। भैया अब ये क्या है, मान लीजिए कोई सरकार है, सरकार है, मान लीजिए मान लीजिए सरकार है, सरकार क्या है, मान लीजिए पप्पू की सरकार आ गई है। पप्पू क्या है, पप्पू क्या है, कुछ आता ही जाता नहीं है पप्पू को, तो क्या करना है, पप्पू ने अपनी सरकार बनाई संसद में, या मान लीजिए विधायिका में वो बैठा हुआ है, तो वो क्या कर रहा है, मान लीजिए यहाँ पर सरकार वगैरह बनाने के बाद क्या कर रहा है, उससे कहा कि बेटा आपको एक बजट तैयार करवाना है। अब भाई साहब बजट तैयार करते करते क्या हुआ यार, उनमें टाइम ही नहीं मिल पा रहा। जो पप्पू था हमारा, मतलब चला जाता है थाईलैंड, वहाँ पर मसाज मसाज वगैरह करवाता है, और आते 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 क्या करता है बजट बजट के लिए, क्योंकि भैया प्रधानमंत्री बन चुका है, आने वाले समय में बनेगा चूतियों का प्रधानमंत्री पप्पू बनेगा कि नहीं, तो प्रधानमंत्री जैसे बन जाता तो क्या देखा कि यार उसने बजट यार पेश ही नहीं करवा पाया, तो उसमें क्या करेंगे लोग आगे लप्पड़ मारेंगे, बाकी यहाँ से तुझ पे बजट नहीं पेश करवाया जा रहा है, क्या कर रहा है, कहाँ पर खेल रहा है, भाई साहब हमारे लोग कहना ही नहीं मानते, जब कहना नहीं मानते तुम यहाँ से चलते बनो और थाईलैंड में ही जाओ और वहाँ पे मसाज वसाज करवाओ और यहाँ से लौट के मत आना, अपना मुंह वहाँ वहीं काला करवाओ। तो क्या हुआ, पप्पू को वहीं पर भेज दिया। तो अब हमने क्या किया, वो क्या है, अगर वो बजट की बात तैयार, बजट की बात अगर हुई है तो बजट क्या करना है, आपको पेश करवाना है। तो आप क्या है कि जवाबदेही कर है आपकी किसके प्रति, आपकी कार्यपालिका के प्रति विधायिका की जवाबदेहिता को क्या करता है, सुनिश्चित करता है। कब करता है, जब आप एक बजट को पेश करवा पाते हैं या फिर आप एक बजट को पारित करवा पाते हैं। क्योंकि भाई साहब अगर आप किसी अगर आप बजट को पेश करवा पाते हैं और पेश करवाने के बाद उसको पारित करवा पाते हैं, इसका मतलब है आपकी जो सरकार है वह कार्य कर रही है और उसके बस की है कि वो किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को सुचारू रूप से चला सके। क्योंकि भाई साहब वो जब बजट ही पेश नहीं करवा पा रही है तो उस पर पिछवाड़े में लात मार के उसको उधर भगाओ और एक नई सरकार बनाओ जिसमें इतनी पावर हो कि वह बजट को क्या कर सके, पेश करवा सके और उसको पारित करवा सके, जिससे किसी भी देश की अर्थव्यवस्था या भारत देश की अर्थव्यवस्था क्या कर सके, सुचारू रूप से चल सके। क्योंकि भाई अगर सरकार को, किसी विभाग को अगर पैसा टाइम पर नहीं पहुंच पा रहा है तो वो विभाग क्या नहीं कर पाएगा, कार्य नहीं कर पाएगा। मान लीजिए प्रशासन है या कि मान लीजिए पुलिस प्रशासन है, उसको सही समय पर पैसा नहीं मिलता है या सैलरी नहीं मिल पाती है तो भ्रष्टाचार में वो लिप्त हो जाएगी और इधर उधर से घूसखोरी करेगी, और जब घूसखोरी करेगी तो क्या होगा, कार्य वो सही से नहीं कर पाएगी और भ्रष्ट जो जनता है वो भी उसमें लिप्त हो जाएगी और जो अपराधियों का वो बोलबाला है वो हो जाएगा और ज़्यादा हो जाएगा। अब मान लीजिए कोई दूसरा विभाग है, रेल मंत्रालय है, या कहें मान लीजिए रेलवे है, उसको क्या है, पैसा टाइम पर नहीं मिल पाएगा तो वो क्या है, अपनी जो सेवाएं हैं वह सही समय पर और सही तरीके से नहीं दे पाएगी, वो अपना विकास नहीं कर पाएगी। मान लीजिए स्वास्थ्य मंत्रालय है और स्वास्थ्य मंत्रालय के पास उसका बजट पेश नहीं हो पाएगा तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि डॉक्टरों को जब सैलरी नहीं मिलेगी तो वो उटक उटक के या कहीं कूद कूद के भागेंगे प्राइवेट की तरफ, और उन्होंने तो पेट भरना है क्योंकि उन्हें लाखों रुपए खर्च करके एम बी बी एस और पढ़ाइयाँ कर करके वो करते हैं, तो उनको तो पैसा चाहिए चाहिए। आप उनको पैसा नहीं देंगे तो वो कुछ और करेंगे, वो और भ्रष्ट हो जाएंगे। समझ रहे ना बात को? तो इस तरह की कुछ परेशानियां हो सकती हैं। तो इसका मतलब सीधा सही हो गया कि आप अगर सरकार में हैं तो सरकार में आपकी जवाबदेही है कि भाई साहब, हम क्यों सरकार भैया कहाँ से बनी, लोगों से ही तो मिलकर बनी है ना, जनता ने बनवाया है, तो जनता के प्रति आपकी जवाबदेही सुनिश्चित करता है कि बजट अगर आप पेश करवा पाते हैं तो जाहिर सी बात है उसको पारित भी करवाएंगे और पारित करवा पा रहे हैं, इसका मतलब है कि आपका जो सरकार है वह सुचारू रूप से या विधायिका विधायिका जो है कार्यपालिका के प्रति क्या है, सुनिश्चित करती है अपनी जवाबदेही। समझ रहे हैं ना? तो कि हम अपने घर में बीबी है मेरी, एक बच्चा है, बच्चे तो दो हैं और माता है, पिता है, एक बहन भी है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं क्या करता हूँ, अगर मैं पिता या कहूँ, भाई या कहूँ, एक बेटा या कहूँ, एक पति बनता हूँ, तो मेरी भी जवाबदेही होगी कि पति का वहाँ पर जवाबदेही दूँ कि भाई साहब मैं अपनी बीवी के लिए कुछ करूँगा, बच्चों के लिए आपका दो बेटे हैं, बेटियाँ हैं और ऐसे करके, तो उनके लिए भी क्या करूँगा, मैं जवाबदेही सुनिश्चित करूँगा कि बेटे की फीस, ये चीज़ वो चीज़, पिता है मेरे तो मैं उनका बेटे के लिए, बेटे के रूप में मैं क्या करूँगा, उनके लिए जवाबदेही सुनिश्चित करूँगा। बहन है तो भाई के रूप में मैं अपनी जवाबदेही सुनिश्चित करूंगा कि भाई साहब हमारा भाई जो है हमारी जो ज़रूरतें हैं उसको पूरा करता है और हमें कभी भी कहीं पर भी हाथ फैलाना नहीं पड़ता। इसी तरह से यहाँ पर भी यही जवाबदेही सुनिश्चित होती है। यह समझ में? चलिए दूसरी भूमिका देखते हैं। सरकारी काम और सेवाओं के कुशल कार्यान्वयन का रास्ता साफ करता है, क्योंकि मैं आपको बताया कि कोई पैसा नहीं पहुंचेगा लोगों के पास तो वो अपना कार्य और अपनी जो कुशल कार्यान्वयन है वह नहीं हो पाएगा। यह सरकारी विभागों को विभिन्न गतिविधियों की एक योजना के तहत एक छत के नीचे लाकर उनका एकीकृत करता है और इसके तहत प्रशासनिक प्रबंधन तथा समन्वय को आसान बनाया बनाया जाता है। इसके तहत किसके तहत किसके तहत आपका बजट के तहत, यानी कि ये भी एक इसकी भूमिका है। मान लीजिए अलग अलग विभाग हैं, मान लीजिए ये स्वास्थ्य मंत्रालय है, मान लीजिए ये आपका सौंदर्य प्रसाधन वाला है, ये मान लीजिए रेल मंत्रालय है, तो यहाँ क्या है, सभी को एक छत के नीचे लाता है और उनकी गतिविधियों को क्या करता है, एक ही विभाग के नीचे या एक ही छत के नीचे लेकर आता है और सारी जरूरतों को समझता है और वहां पर क्या करता है, उन सभी को एकीकृत करता है। मतलब एकीकृत मतलब एक ही छत के सामने नीचे जब सबको लाता है तो उसकी क्या है, उनका प्रशासनिक प्रबंधन होता है और समन्वय को आसान बनाया जाता है। समन्वय का मतलब है आपसी मेल मिलाप, तो इसी को ही हम समन्वय कह देते हैं। समन्वय का मतलब एक दूसरे का सहयोग करना, यानी कि स्वास्थ्य मंत्रालय है तो अगर हम स्वास्थ्य मंत्रालय है कोई और मंत्रालय है तो वो क्या करता है, एक दूसरे का समन्वय करता है, एक दूसरे का सपोर्ट करता है। ये नहीं कि स्वास्थ्य मंत्रालय में कोई जरूरत पड़ती है तो दूसरे मंत्रालय को तो वो उसका सहयोग नहीं करता, तो इससे क्या रहेगा, आप समन्वय नहीं कर पा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। भारत में सबसे पहले संघीय बजट को दो स्तर पर पेश किया जाता था। या मैं इसको ऐसे भी कह सकता हूं कि भारत में पहले संघीय बजट जो था वह दो स्तर का हुआ करता था। पहला जो हुआ करता था उसको हम सामान्य बजट कहते थे या हम इसको आम बजट भी कहते थे, तो इसको वित्त मंत्री के द्वारा पेश किया जाता था। समझ में आ गया। दूसरा जो बजट हुआ करता था उसको हम रेल बजट कहते थे, जिसको रेल मंत्री पेश किया करते थे। और इस व्यवस्था को अब क्या कर दिया गया है, समाप्त कर दिया गया है, यानी कि रेल बजट और आम बजट को क्या कर दिया गया है, मिलन करा दिया गया है, मर्जर करा दिया गया है, ठीक है।